नमस्कार, एस्ट्रो योगी में आपका स्वागत है। मैं हूं आचार्य आशीष डंगवाल और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में दैनिक राशिफल की। दर्शकों, शुरू करने से पहले खास अपील, अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक भी करें और अपने मित्रों को शेयर भी करें।
26 दिसंबर राशि मेष ओवरव्यू।
इस समय शायद आप कुछ मुश्किल काम में लगे हैं। अच्छी तरह सोचें कि आप क्या करना चाहते हैं और अपने विचारों को स्पष्ट रखें। जल्दबाजी में कोई गलती न कर बैठें। ध्यान रखें कि सब्र से आप सब कुछ जीत सकते हैं। अपने काम को पूरी तरह समझने के लिए आपको सब्र से काम लेना होगा।
26 दिसंबर राशि मेष रोमांस।
रोमांस के लिए ये अच्छा समय है। अपने प्रेमी के साथ बाहर जाकर समय बिताएं। आपके परिवार के लोग जो पहले इस संबंध के खिलाफ थे, वे भी अब इसके हक में हैं। इस सकारात्मक बदलाव का आनंद उठाइए।
26 दिसंबर राशि मेष करियर।
आज आपको व्यावसायिक सफलता मिलेगी जो आपको गर्व और उत्साह से भर देगी। ये उन्नति पाकर आपको ये एहसास होगा कि आपने सही समय पर सही कदम उठाए और जब बात आपके काम की आती है तो आप किसी से भी नहीं घबराते।
26 दिसंबर राशि मेष फाइनेंस।
आज व्यवसाय का कोई बड़ा मौका आपको मिलने वाला है, तो जरूरत है कि आप अपना आर्थिक पक्ष मजबूत करने के लिए इस मौके का भरपूर फायदा उठाएं। इससे आपके अच्छे और प्रभावशाली संपर्क भी बनेंगे। व्यवसाय में कोई साझेदार बनाते हैं तो वे भी आपके फायदे के साबित होंगे। इससे आगे चलकर व्यवसाय बढ़ेगा और अच्छी आमदनी भी होगी। अपने मिजाज के लोगों के साथ साझेदारी करने से आपको तुरंत अच्छा फायदा होगा। इसलिए अच्छा है कि साझेदारी में तुरंत कोई व्यवसाय कर लें। इसका अच्छा लाभ दिखेगा, लेकिन साझेदार समझदारी से चुनें।
26 दिसंबर राशि मेष हेल्थ।
अगर आप ब्लड प्रेशर और मधुमेह के शिकार हैं तो आज आप अपनी सेहत में बदलाव देखेंगे। आप डॉक्टर की सलाह मानते चले आ रहे हैं, इसलिए इस वक्त भी उनकी सलाह के अनुकूल चलें। आज आप हल्की कसरत और सही भोजन करें, आपकी सेहत में सुधार आएगा।
26 दिसंबर राशि वृष ओवरव्यू।
आज आपको बहुत सी मुश्किल परिस्थितियों का सामना करते हुए अपने साहस को बनाए रखना होगा। आप अक्सर लापरवाह या उत्तेजित हो जाते हैं, लेकिन आज आपको समझदारी से काम करना होगा। आपका दृढ़ निश्चय एवं चतुराई आपको आगे बढ़ने में मदद करेगी।
26 दिसंबर राशि वृष रोमांस।
आज आपकी किसी अति आकर्षक व्यक्ति से मुलाकात की प्रबल संभावना है। संभव है आप उससे कार्यस्थल पर मिलें। ये मुलाकात आपके लिए बहुत रोचक साबित हो सकती है। कार्यस्थल से बाहर निकलने तक रोमांस को ज़्यादा तूल देने से बचें।
26 दिसंबर राशि वृष करियर।
आजकल आपके दिमाग में विदेश में पढ़ाई करने या वहाँ जाकर करियर बनाने का विचार चल रहा है। इस बात के बारे में आपको गंभीरता से सोचना चाहिए। विदेश में सभी अवसरों को ध्यान में रखकर चुना गया अवसर आपको लाभ देगा। अगर आपने पहले से ही विदेश में निवेदन कर दिया है तो आपको खुशखबरी मिल सकती है।
26 दिसंबर राशि वृष फाइनेंस।
व्यवसाय में धीमी गति से कामकाज चलने के कारण आप आर्थिक रूप से तनाव में घिर सकते हैं, लेकिन चिंतित होने से अच्छा है कि अपने व्यवसाय में सुधार करने की कोशिश करें। कई सारी योजनाएँ जो अधर में लटकी हैं, उन्हें पूरा करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप पहले इसके लिए सावधानी पूर्वक योजना बनाएँ। आपके लिए अच्छा रहेगा कि कोई नया काम शुरू करें, इससे पहले उन्हें ज़रूर पूरा कर लें जो पहले से ही हाथ में हैं। संभल कर चलेंगे तो अपने आर्थिक लक्ष्य को भी पूरा कर लेंगे। जो भी हो, अच्छे परिणाम के लिए अपनी नीतियों को भी थोड़ा बदलना होगा।
26 दिसंबर राशि वृष हेल्थ।
आज आपको कुछ तनाव हो सकता है। यह महत्वपूर्ण है कि आप पता लगाएँ कि आपको अस्थायी तकलीफ़ है या स्थायी। आप वह कार्य करें जिसमें लाभ मिले और प्रियजनों के साथ समय बिताएँ। अगर आप लंबे समय तक परेशान हैं तो किसी डॉक्टर से सलाह अवश्य लें।
26 दिसंबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
आपका दिमाग आज तेज़ी से काम करेगा, जिसका उपयोग आप भविष्य की योजनाएँ बनाने में करेंगे। अगर आप केवल अपने लक्ष्यों पर ध्यान दें तो बाकी सब कुछ खुद ही योजना अनुसार होता चला जाएगा। कभी-कभी आपको अपनी बुद्धि का पूरी तरह से उपयोग करना चाहिए। अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। इससे आप अपनी हर समस्या को हल कर लेंगे।
26 दिसंबर राशि मिथुन रोमांस।
अगर आज ऑफ़िस में आप पर कोई फिदा है तो धीरज रखें। आपको इस वक्त ये रिश्ता निर्दोष लग सकता है, लेकिन बाद में ये आपके करियर को बिगाड़ कर रख देगा। याद रखें, पार्टनर से ज़्यादा आपके लिए जॉब अहमियत रखता है।
26 दिसंबर राशि मिथुन करियर।
अगर आपको अपने काम में उपलब्धियों के लिए प्रशंसा मिले तो आपको अपने कार्यालय और उसके बाहर हो रही प्रतिस्पर्धा से सावधान रहना चाहिए। आपके विरोधी आप पर झूठा इल्ज़ाम लगा सकते हैं, इसलिए किसी से भी कोई बात ना करें। आपके विरोधी सक्रिय हैं, लेकिन आप उनसे निपटना जानते हैं।
26 दिसंबर राशि मिथुन फाइनेंस।
पैसा कमाने के साथ साथ अपने करियर में ऊंचा उठना भी आपके दिमाग में है। आप अपने काम और व्यवसाय दोनों में ही एकदम सही दिशा में बढ़ रहे हैं। छोटी मोटी अड़चनों से घबराएं नहीं, ये तो आती जाती रहेंगी।
26 दिसंबर राशि मिथुन हेल्थ।
आज आपको अपने भावनात्मक विचारों पर नजर रखनी होगी। हो सकता है पढ़ाई या फिर किसी काम का बोझ आप पर बना रहे। आप किसी से अपने मन की बात कह सकते हैं ताकि आप तनाव कम महसूस करें और खुद को आराम भी दें।
26 दिसंबर राशि कर्क ओवरव्यू।
आज अपने लिए बड़े सपने देखने का दिन है। आपको जिंदगी में क्या करना चाहिए? आज ही उन सब चीजों की सूची बनाएं जो आप अपने जीवन में करना चाहते हैं। इस दिशा में किए गए प्रयास बहुत ही लाभदायक रहेंगे। आज से ही अपने जीवन के उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में काम शुरू कर दें।
26 दिसंबर राशि कर्क रोमांस।
आज आप अत्यधिक सामाजिक महसूस करेंगे व मित्रों से फोन पर बातचीत होगी। अपने साथी के साथ भी आप समय व्यतीत करेंगे। हर क्षेत्र में संबंध सुधारे जा सकते हैं, किंतु अपने उत्तरदायित्व का भी ख्याल रखें।
26 दिसंबर राशि कर्क करियर।
किसी सरकारी प्रबंधकीय पद को प्राप्त करने की इस समय प्रबल संभावना है। खासतौर से अगर आप आईएएस में जाना चाहते हैं तो सही पद की खोज करें और इसके लिए अपना आवेदन भेज दें। आपको इंटरव्यू के लिए जरूर बुलाया जाएगा। और ये तो आपको पता ही है कि नौकरी पाना आपके लिए कभी भी कठिन नहीं रहा है।
26 दिसंबर राशि कर्क फाइनेंस।
आज आपको अपनी वित्त व्यवस्था में से उन सभी के लिए प्रावधान करने चाहिए जो आप पर निर्भर हैं, जैसे आपके बच्चे या माता-पिता। अपने बच्चों के लिए किसी प्रकार की शिक्षा से संबंधित योजना या माता-पिता के लिए सेवानिवृत्त की योजना ले लीजिए। माना कि ये एक बड़ा उत्तरदायित्व है, लेकिन आज नहीं किया तो आगे जाकर आप इसे लेकर पछताएंगे।
26 दिसंबर राशि कर्क हेल्थ।
आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं। आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं, मगर कोई अच्छी खबर मिल जाने के बाद मानसिक तनाव कम हो जाएगा, जिसकी वजह से आप अच्छा महसूस करेंगे। अपने अच्छे स्वास्थ्य का आनंद उठाते हुए व्यायाम और ताजी हवा का भी लुत्फ उठाएं।
26 दिसंबर राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप अपने घर वालों व दोस्तों के साथ मजा लेंगे, जिससे आपके घर पर खुशियों का माहौल बना रहेगा। बहुत समय से घर पर चल रहे झगड़ों से आपको मुक्ति मिलेगी। आज आपके कुछ रिश्तेदार आपके घर आ सकते हैं। आज आपके घर व उसके आसपास का माहौल आपको संपूर्णता का एहसास कराएगा।
26 दिसंबर राशि सिंह रोमांस।
आज आपकी बड़े ही रुचिपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, जिसके साथ रोमांटिक रिश्ता कायम होने की संभावना है। फिर भी फैसला लेने से पहले अच्छी तरह सोचें।
आश्वस्त हो लें कि ये सिर्फ ऊपरी आकर्षण तो नहीं, अन्यथा आगे पछता सकते हैं। अगर सामने वाला अनुकूल प्रतिक्रिया देता है तो आपकी रोमांस यात्रा आज शुरू हो सकती है।
26 दिसंबर राशि सिंह करियर।
पढ़ाई हो या ऑफिस, आज का दिन आपके लिए शुभ ही रहेगा। हर दिशा से आपको खुशखबरी ही मिलेगी। इन सबको संभाल कर रखें, क्योंकि इनको पाने के लिए आपने बहुत मेहनत की है। आपने जितनी मेहनत की है, अब आपको बैठकर इसका मजा लेना चाहिए।
26 दिसंबर राशि सिंह फाइनेंस।
समुद्र या पानी से संबंधित उद्योग से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन काफी फायदेमंद है। मोती हो या मछली, सब पानी से मिलते हैं और इनका धंधा करने वाले आज अच्छे फायदे में रहेंगे। असल में आज ग्रह और सितारे उनके पक्ष में हैं जिनका कामकाज किसी न किसी रूप से समुद्र और पानी से जुड़ा है।
26 दिसंबर राशि सिंह हेल्थ।
आज बिजली से संबंधित कोई भी कार्य करते समय आपको बेहद सतर्क रहने की आवश्यकता है। आज आपके साथ कोई दुर्घटना या कोई चोट लग सकती है, इसलिए बिजली के घरेलू उपकरणों जैसे कि माइक्रोवेव या हीटर का इस्तेमाल करते समय सतर्क रहें। आग या गर्म पदार्थों द्वारा किए गए काम में सावधानी बरतें।
26 दिसंबर राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आप शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से स्वस्थ रहेंगे। घर हो या कार्यस्थल, आपका आकर्षक व्यक्तित्व सबको रिझा लेगा। शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य के कारण आपका उत्पादन व गुणवत्ता दोनों ही बढ़ेंगे। आज पूरी कोशिश करें कि आप समय पर ही अपना काम खत्म कर लें।
26 दिसंबर राशि कन्या रोमांस।
आज आप अपनी घरेलू व रोमांटिक जिंदगी में समन्वय पाएंगे। अपने साथी से संतुष्ट होने के कारण आपके मन में शांति का विकास होगा। साथ रहने का ये अच्छा समय है। इसमें अधिक से अधिक यादगार लम्हे समेटने की कोशिश करें।
26 दिसंबर राशि कन्या करियर।
आज आपका अपने काम को लेकर आत्मविश्वास बना रहेगा। आपकी अपने कार्यालय में कुछ समस्याओं को सुलझाने की आपकी क्षमता को आपके उच्च अधिकारी सराहेंगे और आपको प्रशंसा भी मिलनी शुरू हो जाएगी। अगर आज आपके काम में कुछ बदलाव हो रहे हैं तो भी आप उसे स्वीकार करने को तैयार रहें।
26 दिसंबर राशि कन्या फाइनेंस।
पैसा कमाना मुश्किल लगेगा। एक के बाद एक अड़चन सामने होंगी। आज व्यवसाय में उन मुद्दों को छेड़ने से बचें जो आपके लिए समस्या खड़ी कर दें, क्योंकि आज आपकी राह में कई अड़चनें खड़ी हैं। प्रॉपर्टी डीलिंग से संबंधित किसी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से आज बचें। अगर आज हस्ताक्षर किया तो हो सकता है आगे चलकर आप किसी बड़ी मुसीबत में घिर जाएं, सो आज इंतजार कर लें।
26 दिसंबर राशि कन्या हेल्थ।
आज आप बाहर बैठकर ठंडी हवा का आनंद लें। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी, मगर हो सकता है कि आज आप थोड़ी सी परेशानी या तनाव भरे काम में थोड़े व्यस्त हो जाएँ। आज आप अच्छा महसूस करेंगे क्योंकि तनाव कम होगा और तनाव कम रहने से सेहत अच्छी रहती है। आज अच्छी नींद लें ताकि कल सुबह आप ताज़ा महसूस करें।
26 दिसंबर राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप बिना किसी स्वार्थ के दूसरों की सहायता करेंगे, इससे आपको खुशी मिलेगी। आज आपके लिए रिश्ते बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे, फिर चाहे वो रिश्ता आपसे हो या उनसे जिन्हें आप जानते भी नहीं। आपको अपनों के साथ समय बिताने से प्यार का एहसास होगा।
26 दिसंबर राशि तुला रोमांस।
आज आपको एक खास मौका हाथ लगेगा। आप बाहर घूमने जा सकते हैं, नए व्यक्ति से मिलिए और आज के दिन का आनंद लीजिए। प्रभाव बनाने के लिए सज धज कर निकलें। सावधान रहें, आप किसी के आकर्षण का केंद्र बन रहे हैं। भीड़ में आपके प्रति किसी का विशेष ध्यान लगा हुआ है। ये आपकी जिंदगी का अपना पार्टनर भी हो सकता है। कुल मिलाकर आपका दिन आज मस्ती और खुशी से भरपूर है। आनंद करें।
26 दिसंबर राशि तुला करियर।
अगर आपकी योजना है तो आज आप कोई नई परियोजना शुरू कर सकते हैं। इस दिशा में आज आप अपना पहला कदम बढ़ा सकते हैं। अगर आज आप अपने नए काम की शुरुआत करते हैं तो आने वाले समय में आपको लाभ ही होगा।
26 दिसंबर राशि तुला फाइनेंस।
आर्थिक प्रबंधन में अपनी महारत और सकारात्मक सोच की बदौलत आप आसानी से अपना आर्थिक लक्ष्य पा लेंगे। आप अपने काम में बहुत सफल होंगे, पर साथ साथ आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि अगर कभी आपकी उम्मीद के मुताबिक सफलता नहीं मिलती है तो आप बिल्कुल हतोत्साहित ना हों। धीरे धीरे ही सही आप अपनी सभी आर्थिक जिम्मेदारियों को पूरा कर लेंगे।
26 दिसंबर राशि तुला हेल्थ।
आज आप तनाव को काबू में रखने की कोशिश करें। आप पाएँगे कि ब्लड प्रेशर बढ़ने का कारण टेंशन है और ये वही समय है जब आप ब्लड प्रेशर को बढ़ने से रोक सकते हैं। बढ़ता तनाव आपकी सेहत और जिंदगी को प्रभावित कर सकता है, जिसे आप देख नहीं पा रहे हैं। इसलिए कुछ समय निकालकर ध्यान में बैठें ताकि आप अपने दिमाग को ठंडा कर सकें और पाचन क्रिया को मजबूत करें।
26 दिसंबर राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आप उन चीजों को महत्व दें जो सच में आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। आपको अपने परिवार, दोस्तों और काम के बीच संतुलन बनाना चाहिए। कभी-कभी आपको यह भी लगा होगा कि हर काम में सही संतुलन ना बना पाने के कारण आपकी प्राथमिकताएं पूरी नहीं हो पाई हैं। इन मुद्दों को लेकर अगर आप सोच विचार करें और योजना बनाएं तो आपके दिमाग में स्पष्टता आएगी।
26 दिसंबर राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आपको चाहिए कि प्रेम पूर्वक साथ बैठकर उन समस्याओं का हल खोजें जिनसे रिश्तों की गर्माहट पर असर पड़ा है। उन समस्याओं पर विचार विमर्श कर उन्हें जड़ से उखाड़ फेंकें। तब आप पाएंगे कि आप दोनों एक दूसरे को कितनी गहराइयों से चाहते हैं।
26 दिसंबर राशि वृश्चिक करियर।
विषम परिस्थितियों को आसानी से सुलझा लेने के कारण आपको कार्यक्षेत्र में अलग ही पहचान मिलेगी। लेकिन आपको इस बात का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए कि आप अपने उच्चाधिकारियों के साथ भी मिलकर काम करें। ऐसा कोई काम न करें जिससे वो नाराज हों। उनकी मदद से आप अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगा सकेंगे।
26 दिसंबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
सितारे आपके पक्ष में हैं, इसलिए आर्थिक क्षेत्र में आपको आज कोई बड़ी उपलब्धि मिलने वाली है। आर्थिक मामले और निवेश के क्षेत्र में आप काफी दिनों से हतोत्साहित थे, इसलिए आज हो रहे इस बदलाव का जमकर स्वागत कीजिए और अपनी तरक्की में इसका इस्तेमाल कीजिए। अगर लग रहा है कि आपके प्रोजेक्ट में कोई विकास नहीं हो रहा है तो आज से यह सूरत बदलने वाली है। अब सब कुछ अच्छा होगा।
26 दिसंबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
जिन्हें भी ब्लड प्रेशर और मधुमेह की शिकायत है, उन्हें अपनी सेहत के लिए सावधान रहना होगा। ध्यान रहे, आप वही भोजन खाएं जो आपके लिए उचित है और व्यायाम भी करें। कोशिश करें कि तनाव ज्यादा ना लें। योग और ध्यान केंद्रित करने जैसी प्रतिक्रिया अवश्य करें। इससे आप एकदम फिट रहेंगे।
26 दिसंबर राशि धनु ओवरव्यू।
आज आप किसी सामाजिक समारोह में भाग लेंगे। ये समारोह आपके किसी रिश्तेदार के घर भी हो सकता है। इस समारोह में जाने से आपको बहुत खुशी मिलेगी, इसलिए इस समारोह में जाना आपके लिए बहुत जरूरी है।
26 दिसंबर राशि धनु रोमांस।
आज आपके प्रेम प्रसंगों में मुश्किल आ सकती है, क्योंकि आपका साथी कुछ समय के लिए शहर से बाहर जा सकता है। मगर चिंतित ना हो, दूरी आपके संबंध को अधिक मजबूत बनाएगी। वह आप समझेंगे कि आप एक दूसरे को कितना चाहते हैं। आप साथी की कमी महसूस करेंगे व फिर मिलने पर आपके संबंध में नई उत्तेजना व नई प्रेम भरी शुरुआत होगी।
26 दिसंबर राशि धनु करियर।
आप ऑफिस में समय से न पहुंचने की अपनी आदत ही बना चुके हैं। आज आप समय पर पहुंचे, वरना बॉस के सामने पेश होना पड़ सकता है। अच्छा होगा कि आप अपनी सभी सीमाओं का पालन करें, अन्यथा सभी की उंगलियां आपकी तरफ ही होंगी।
26 दिसंबर राशि धनु फाइनेंस।
यदि आपका विदेशी ग्राहकों से लेन देन है तो आज आपको आर्थिक फायदा होगा। नए ग्राहक भी बनेंगे और बड़ा ऑर्डर भी देंगे। इसलिए इस मौके का फायदा उठाएं। आपको लगेगा कि आपने इसके लिए बड़े परिश्रम किए हैं। बहरहाल आर्थिक रूप से दिन काफी लाभकारी है।
26 दिसंबर राशि धनु हेल्थ।
आज आप पूरा दिन खेल में गुजारेंगे क्योंकि खुद को स्वस्थ और युवा बनाए रखने का यही एक रास्ता है। आज आपका मन व्यायाम करने में ही नहीं बल्कि टीम के लिए खेलने में भी लगेगा।
26 दिसंबर राशि मकर ओवरव्यू।
आज का दिन अपने परिवार व मित्रों के साथ बिताने के लिए बहुत ही अच्छा है। आज आप शायद उन नजदीकी रिश्तेदारों के साथ समय बिताएं जिनसे आप बहुत समय से नहीं मिल सके हैं। इस समय का पूरा लाभ उठाएं क्योंकि ऐसे मौके बार-बार नहीं आते।
26 दिसंबर राशि मकर रोमांस।
आपके रोमांस की जिंदगी में आज खुशी के कुछ पल आ सकते हैं। आप उससे ऐसे हालात में मिल सकते हैं जैसे आपने सोचा भी ना हो। वह मिलने वाला पार्टनर, दोस्त का दोस्त या आपका पूर्व परिचित हो सकता है। इन पलों में आनंद करें। इस रिश्ते को संयोग के रूप में ही लें तो अच्छा है।
26 दिसंबर राशि मकर करियर।
अगर फिलहाल आपको काम करने में कुछ परेशानी आ रही है तो डरे नहीं। ये परेशानियां समय के साथ खुद ही खत्म हो जाएंगी। जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें, थोड़ा धीरज रखें, जल्दी ही सब कुछ ठीक हो जाएगा।
26 दिसंबर राशि मकर फाइनेंस।
आज कोई उधार मांगने आए तो उससे बचिए, वह चाहे मित्र या घर का ही कोई क्यों ना हो। आज कोई पैसा उधार मांगे तो समझदारी से टाल दीजिए। हाँ, धंधे में भी किसी को ज्यादा उधार मत दीजिए।
26 दिसंबर राशि मकर हेल्थ।
आज आपको छुट्टी की आवश्यकता है। फिल्म देखें, दोस्तों के साथ फोन पर बात करें या फिर कुछ भी ऐसा करें जिससे आपका मनोरंजन हो। आप खुद पर ज्यादा दबाव ना डालें। आज आपको अपने दिमाग को आराम देने की आवश्यकता है ताकि आप कार्य करने की क्षमता और मानसिक क्षमता को फिर से पा सकें जो कि थकावट और तनाव के कारण आप खो चुके थे।
26 दिसंबर राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज अचानक ही आपके घर मेहमान आ सकते हैं। आपको उनका स्वागत करने के लिए तैयार रहना चाहिए। आज आप कितने भी व्यस्त क्यों ना हो, सामाजिक उत्सव में भाग अवश्य लें। ऐसा मौका बार-बार नहीं आता। आपके घर में हंसी की किलकारियां गूंज उठेंगी। इन लम्हों को कैमरे में कैद करना न भूलें।
26 दिसंबर राशि कुंभ रोमांस।
आज दंपतियों को बाहरी लोगों से अनर्गल संबंधों के कारण मानसिक तनाव झेलना पड़ सकता है।
आपसी मतभेदों को मिटाने के लिए साथ बैठकर बातचीत करके और अपने मनोभावों को प्रकट करके आपसी मतभेदों को मिटाया जा सकता है, जिसके फलस्वरूप आप आपसी प्रेम व आत्मीयता को गहराइयों से अनुभव करेंगे।
26 दिसंबर राशि कुंभ करियर।
विक्रय या विपणन के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन दबाव से मुक्ति देने वाला है। लंबित काम पूरे होंगे। इस काम को उत्पादकता के साथ लेते हुए पिछले कामों के संपादन में बिताएँ। अपने आप को शाबाशी दें और मित्रों के साथ समय बिताएँ।
26 दिसंबर राशि कुंभ फाइनेंस।
रचनात्मक काम में लगे लोगों के लिए आज का दिन फायदे वाला है। जो लोग आर्किटेक्चर या इंटीरियर का कोर्स कर रहे हैं, उनके लिए आज का दिन भाग्यशाली है। अगर कोई इंटरव्यू दे रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। जो लोग पहले से ही इस काम में लगे हैं, उनकी आमदनी बढ़ेगी और उनके काम को सराहा भी जाएगा। आपके हाथ में ज़्यादा से ज़्यादा काम आएगा और नतीजतन पैसा भी।
26 दिसंबर राशि कुंभ हेल्थ।
कफ और जुकाम से सावधान रहें, क्योंकि आज आप छोटी छोटी बीमारियों से परेशान हो सकते हैं। आपको इन छोटी बीमारियों में सतर्क रहने की आवश्यकता है।
26 दिसंबर राशि मीन ओवरव्यू।
अगर आपको लग रहा है कि कुछ बातों को लेकर आपके और आपके परिवार के लोगों के बीच कोई अनबन चल रही है तो आज आपको उनको खत्म करने का प्रयास करना चाहिए। बिना किसी गलतफहमी के ये मुद्दा आसानी से सुलझ सकता है। आपको केवल संप्रेषण पर ध्यान देना चाहिए। देखते ही देखते सारी कड़वाहट खत्म हो सकती है।
26 दिसंबर राशि मीन रोमांस।
आज आपको अपने पार्टनर से एक नायाब तोहफा मिल सकता है। शुक्रिया और प्यार अदा करें। आपकी कोशिशों से रिश्ते में बाहर आ सकती है। दिन भर आनंद करें।
26 दिसंबर राशि मीन करियर।
आज आप काम के बोझ को आसानी से सहन कर लेंगे। इससे आपको अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका भी मिलेगा। इसके लिए आपको अपने आत्मनियंत्रण व सकारात्मक सोच का सहारा लेना चाहिए। इन सबसे आपको सफलता मिलेगी व करियर में भी वृद्धि हो सकेगी।
26 दिसंबर राशि मीन फाइनेंस।
यदि आप शेयर बाज़ार में रुचि रखते हैं, तब आज का दिन आपके लिए सही फल देने वाला है। लेकिन ये ध्यान रखें कि आप इस दौरान लंबे समय के निवेश को ही अपने विकल्प के रूप में रखें। छोटी अवधि के निवेश ज़्यादा विशेष फल नहीं देंगे। संतुलन बनाए रखें।
26 दिसंबर राशि मीन हेल्थ।
आज आप स्वस्थ महसूस करेंगे, इसलिए कोई स्वास्थ्य विकार की खबर नहीं मिलेगी। आपकी शारीरिक और मानसिक ऊर्जा आपको शक्ति देगी। आज आप अपने स्वास्थ्य का आनंद लें। आज आप टहलने जाएँ या कोई खेल खेलें। आपकी ऊर्जा का स्तर आज ऊँचा रहेगा।